Suppose अगर आपको AdSense approval मिल गया यहां फिर आपने buy का लिया AdSense वाली website और social traffic ले रहे हो तो आपको Google AdSense पर add limit लग जाती है जिसके तूँ आपकी within one month आपका Google AdSense disable हो जाता है ठीक है अपनी website के उपर traffic कैसे लेके बहुत से लोगों का यही question होता है का by website पर traffic कैसे लाए how to get website traffic on new blog और website ठीक है आपने एक new website के उपर कैसे traffic लेके आना है वही इस वीडियो में मैं आपको समझाने वाला हूँ अगर आप इन points को follow करते हो समझ जाते हो तो यार आपकी website के उपर traffic आना start हो जाएगा within 15 days ठीक अब 15 दिन के अंदर अदर आपकी website के उपर traffic आजेगा ऐसा नहीं है कि आपने अभी यह वीडियो देख लिया और वीडियो देखते ही आपकी website पर डिरोगा traffic आना चुरू हो ग ठीक है उस time को आपने manage करना और आपने यह चीजे समझ नहीं है ठीक है mind से समझ नहीं है कि इनको कैसे आपने follow करना है अब बात कर लेते हैं कि यार आपने website के उपर traffic कैसे लेके आना उससे पहले यही बात कहूगा जो अपनी हर वीडियो में आपसे कहता हो चैनल पे पहली अभी अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दो साथ में उने bell icon को प्रेस कर दो ताकि नेस्ट वीडियो भी आप तक आ सके इस सब्सक्राइब के बटन को चाहे तोरो चाहे फोड़ दो या फिर आगल लगा दो मुझे को इशो नहीं चैनल सब्सक्राइब हो जाना चाहिए तो यह वेबसेट पर ट्रैफिक लेके आने के कुछ मेथड्स है उनको फोलो करना पड़ेगा ऐसा नहीं है एक मेथड्स फोलो का लिए बाकी कुछ और दिया नहीं सब भी को फोलो करना पड़ेगा कुछ चंद ही आपको यहां पर बताने वाला हो तो यह सबसे पहला मेथड यह है कि अपनी वेबसेट के बैक लिंक्स जनरेट करने परेगी आपको वो कैसे जो हाई डोमेन अथोर्टी वाली वेबसेट है उनसे आपको बैक लिंक लेना परेगा वहां पर जाके आर्टिकल्स के अंदर अपने लिंक चोनने परेगा वो कैस कैसे आपने करना है इसको पर अलग से वीडियो है वो जा के देख सकते हो के how to generate backlinks ठीक है backlink कैसे बनाते है वो आप लोग जा के अलग से वीडियो देख सकते हो इस वीडियो में बताऊगा तो यारी वीडियो काफी लंबा हो जाएगा ऐसे आपको multiple method बताने लगो आपने इनक इसके लावा आप कर सकते हो wikipedia और इसके लावा medium.com इस तना की high domain authority वाली website जो है वहाँ पर जाके आप लोग अपने backlink generate कर सकते हो इन पर backlink generate करने से आपकी website की भी domain authority जिसे आप DA या DR भी कहते हो वो बढ़ जाएगी ठीक है जब आपकी domain authority बढ़ जाएगी आप कोई भी आर authority और domain authority वो कैसे बढ़ेगी जितने ज्यादा आपको backlink मिलने वाले है high domain authority वाली website से उसके साथ आपकी website भी DA और DR या PA भी कहलो वो बढ़ जाएगी तो जैसे ही आपकी DA PA बढ़ जाएगी उसके थ्रूँ आपकी website पर traffic आना स्टार्ट हो जाएगा by google search organically आपको traffic मिलेगा इसी भी high domain authority वाली website पर जाके अपने backlink छोड़ सकते हो वहाँ पर backlink छोड़ होगे तो आपकी DA PA बढ़ेगी दूसरा method अब बात कहलेते हैं दूसरा method कौन सा है दूसरा method यार यह है कि आप लोगों ने अपने article के अंदर अपनी blog post के अंदर high searchable keywords को use करना है अब high searchable keywords कौन से है वो आपको कैसे पता चलेगा वो मैं आपको पता दूँ उसके लिए बहुत से tools आ चुके है सबसे पहले तो Google का एक अपना tool है जो बिल्कुल free of cost है वो है Google Keyword Planner अब जाकर कोई भी keyword लिखो सपोज आप लिखते हो affiliate marketing तो Google Keyword Planner के अंदर affiliate marketing के related बहुत सारे keywords आपको show हो यह चीज़े आपको मिल जाएगी ठीक है अब इसके लावा ऐसे नहीं है Google Keyword Planner यह keyword keywords everywhere इसके लावा Samrush और यहां पर Ubersuggest और आप batch super tool को भी use कर सकते हो यह भी थोड़ा बहुत अच्छा ही है आप इन tools को use करके यह पता कर सकते हो कि आप लोगोंने कौन से keyword use करने है अपने article के अंदर अपनी blog post के अंदर अब थर्ड बात आती है कि यार SEO search engine optimization अब search engine optimization कैसे करनी है इसके ओपर मैंने कुछ दिन पहले ही वीडियो डाला है कि how to write a blog post ठीक है how to write a SEO friendly blog post या blog post लिखने में और SEO friendly blog post लिखने में बहुत ज्यादा different है जैसे जमीन असमान ठीक है इसी तना इतना ही फरक है blog post लिखने में और SEO friendly blog post लिखने में अगर आप simple blog post लिखते हो तो उस पे Google क through traffic नहीं आएगा वही traffic आएगा जो आप share कारके लोगे शेर कारके आपने traffic बिल्कुल भी नहीं लेना इसलिए आप लोगों ने SEO friendly blog post लिखने है अगर आपको नहीं आती SEO friendly blog post लिखने है उसके ओपर complete एक वीडियो है 8-9 minute का वीडियो है जाके उस वीडियो को देखो और समझ adsense का approval भी मिलेगा इस traffic के थूँ और आपको 101% real organic traffic भी मिलेगा जितना real organic traffic आपकी site पे आएगा उतने ही ज्यादा आपकी डिये पिये बरती जाएगी time to time और उतने ही ज्यादा आपके article भी Google की search में top पे आना start हो जाएगे ये वो चीज़े है जिनको follow करने के बाद आपकी website प दिखाने में काम लगता है ये बैक लिंग जो हता है ये अपना काम दिखाने में थोड़ा time लगाता है 15-20 दिन minimum लगते है अगर आप full aspert हो लेकिन अगर आप aspert नहीं हो तो आपको एक महीना दो महीने तीन महीने और छे महीने भी लग सकते है इन चीज़ों को follow करते करते है ठीक है इनको सही से समझते हो गए जैसे ही backlink से अपना काम दिखाना चुरू करेगे तो आप लोग दुबारा से आओगे मेरी इस वीडियो पर वीडियो को भी like करोगे चैनल को भी subscribe करोगे क्योंकि 100% genuine method website traffic लेने के कोई और person आपको नहीं बताने वाला लोग यही कहते है कि इस website पर जाओ इतना traffic मिलेगा वहाँ पर share करो इतना मिलेगा share करने से traffic मिलता है ऐसा नहीं है traffic नहीं मिलता लेकिन उस पर absence approval मिलने में issue हो जाता है क्योंकि जितना social traffic होगा अतना ही ज्यादा issue होगा absence approval मिलने में suppose अगर आपको absence approval मिल गया यहाँ पिर आपने buy का लिया absence वाली suspend हो जाता है तो आप लोगों ने यह काम कभी भी नहीं करना अपनी website पर अपने articles को ज्यादा शेर नहीं करना थोड़ा बहुत traffic ले लो यानि 20% अगर शेर से traffic ले तो ले लो 80% आपका organic traffic आना चाहिए जिस तरह मैंने आपको बताया इस से आपको organic traffic ही मिलना मला है तो वीडि नेस्ट वीडियो के लिए वेट करोगे इंस्टागरम पर फोलो करना चाहते हो वीडियो की description में link मिल जाएगा जाके telegram पर फोलो करना चाहो वीडियो की description में link मिल जाएगा जाके follow कर सकते हो